नमस्कार आप सभी को आपके ही अपने प्यारे से YouTube channel VR education के ऊपर में आप सबों का बहुत बहुत स्वागत है। और आशा और उम्मीद करता हूं कि आप सब एकदम स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, एकदम जबरदस्त होंगे। ठीक है, तो आपकी तैयारी एकदम बढ़िया से चल रही है और जिन जिन विद्यार्थियों का गृह विज्ञान यानी Home Science है उनकी तैयारी और दमदार करने के लिए हम आगे के टॉप टेन वाला वीडियो सीरीज लेकर के आए हैं। प्रत्येक वीडियो में 10 क्वेश्चन V.V.I वाले कराएंगे, ऐसे V.V.I जो कि बार-बार बोर्ड परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो चलिए आज के सीरीज का ये रहा आपका पहला प्रश्न, कपड़े धोने से सर्वाधिक क्या व्यय होती है? व्यय मतलब खर्च। सबसे ज्यादा इसमें क्या लगता है अगर आप कपड़े धोते हैं तो क्या पैसा लगता है या फिर साबुन खर्च होता है या ऊर्जा खर्च होता है या फिर सर्फ खर्च होता है? बताएंगे फटाफट से कि यदि आप कपड़े धोते हैं तो आपको इसमें से सबसे ज्यादा कौन सा खर्च करना पड़ता है। अगर साबुन या सर्फ चूज कर रहे हैं तो आप गलत है, सबसे ज्यादा अगर खर्च होता है तो वो है ऊर्जा। ठीक है, एनर्जी सबसे ज्यादा खर्च होती है। ठीक है, यदि आप सी चूज किए थे तो एक उत्तर आपका सही हो गया, एक अंक आपको मिला, और अगर दूसरा तो ईमानदारी से आप एक अंक घटा के लिखेंगे। ठीक है, चलिए, कीड़े से बनने वाला रेशा क्या कहलाता है? कीड़े से कौन रेशा बनेंगे भाई? रेशम है, ऊन है, रेयॉन है या फिर नायलॉन है। ठीक है, तो कीड़े से जो बनेंगे वो हो जाएंगे आपके रेशम। ठीक है, रेशम किससे बनता है? फटाफट से आप लोग कमेंट करेंगे। ठीक है, रेशम के वो कीड़े का नाम बताएंगे जिससे रेशम तैयार किए जाते हैं। अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने, जिस बचत राशि का ब्याज प्राप्त होता है, ठीक है, जिस बचत राशि का ब्याज प्राप्त होता है उसे हम क्या कहते हैं? जीवन बीमा, विनियोग, डाकघर या फिर व्यय। जिस बचत राशि, बचत राशि का अगर, अ, काम धाम होता है, मान ले भाई पचास हजार रुपया कमाते हैं तो पचास हजार रुपया में से अगर बीस हजार रुपया महीना का बच गया और ये बीस हजार पर ये बचत है मेरा, और इस पे भी अगर कुछ अगर राशि प्राप्त की तो वो कहलाता है इन्वेस्टमेंट यानी विनियोग। ठीक है, ये बीस हजार को कहीं लगाएं और उससे कुछ पैसे बढ़ के मिले तो जो बढ़ के मिले वो हमारा क्या है भाई, इन्वेस्टमेंट का परिणाम। तो विनियोग यहाँ पे एकदम सही होगा, अंग्रेजी में इसी को इन्वेस्टमेंट कहते हैं। ये अगला आपका प्रश्न रहा, व्यय के प्रकार हैं। व्यय का मतलब बता दें, इकोनॉमिक्स का भी वर्ड Home Science में यूज होता है, तो व्यय का मतलब होता है खर्च। ठीक है, खर्च के प्रकार आप समझे या व्यय के प्रकार समझे, निर्धारित होते हैं या अर्ध निर्धारित होते हैं या अन्य, अ, व्यय होते हैं या फिर तीनों सही है। तो आप सब जानते हो कि खर्च तो हर तरह का होता है, बहुत सारे ऐसे खर्च है जो पहले से निर्धारित है। जैसे अगर कोई आदमी रेंट के मकान में रहता है तो अगले महीना में रेंट देना है, ये तो निर्धारित है। कुछ खर्च ऐसे होते हैं कि जो निर्धारित तो नहीं है लेकिन करने पड़ जाते हैं। कुछ खर्च ऐसे हैं कि जो दूर दूर तक नहीं समझ में आता है ना तो उसके लिए कभी प्लान हुआ है, अर्ध निर्धारित टाइप के भी नहीं है, और वो कभी अचानक से हो जाते हैं। जैसे आप अचानक बीमार पड़ गए और आप दवा पे खर्च कर दिए तो सब क्या है, अन्य व्यय टाइप के हैं। उस तरह से बहुत सारी चीजें आएंगे, यानी तीनों होगा तो आपका उपयुक्त में से सभी या नहीं है तो तीनों सही है, तो डी उत्तर आपका यहाँ पे क्या होगा, सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं और ये रहा आपके सामने फटाफट से अगला प्रश्न। प्रश्न है आई I S I का पूरा नाम क्या है? उपभोक्ता उपभोक्ता निवारण संगठन, भारतीय मानक संस्थान, फल उत्पाद आदेश, उपयुक्त में से सभी। तो I S I की बात कर लेंगे, I S I ये होगी आपका इंडियन स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूशन, तो भारतीय मानक संस्थान, यानी बी उत्तर एकदम सही है। अगले प्रश्न के ऊपर में देखेंगे, अगले फाइव नंबर प्रश्न ये रहा आपके सामने। प्रेशर कुकर से किस चीज की बचत होती है? समय के, ईंधन के, शक्ति के, या फिर उपर्युक्त में से सभी। तो ये आपके प्रेशर कुकर से आप सब जानते हो कि सबकी बचत होती है भाई, तो डी उत्तर यहाँ पे क्या हो जाएगा, एकदम सही हो जाएगा। अगले प्रश्न के ऊपर में देखें, अगले प्रश्न है आपका यहाँ पे ऊपर उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम लागू है कब से, फटाफट से बताएंगे। तो इसका सही उत्तर डायरेक्ट आपको बता दें, आप सब जानते हो उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी से लागू है। इसके आगे के अगर बात करें उससे पहले एक छोटी सी जानकारी देना चाहेंगे कि जो अभी अभी Home Science की क्लास कर रहे हैं, बहुत सारे प्रश्न सही जा रहे हैं तो अच्छी है, अगर गड़बड़ जा रहा है, नहीं ठीक हो पा रहा है तो उनके लिए बता दें कि बस एक सौ निन्यानवे रुपया में आपको history, geography, polity, home science जो भी सब्जेक्ट होगा वो सारा का आपको व्यवस्था है। अगर कोई एक सब्जेक्ट कर रहे हैं तो केवल निन्यानवे रुपया में आपको वो एक सब्जेक्ट हो जाएगी। उसमें आपको क्या मिल जाएगा, तो उसमें आपको क्लासेस मिल जाएंगे, क्लास प्लस आपको नोट्स मिल जाएंगे। वो नोट्स जो होगा वो आपका चैप्टर वाइज हो जाएगा, ठीक है, ये सारा कुछ। इसके लिए आप मेरा नंबर नोट कर सकते हैं, लिखिए डबल एट और आपका टू फाइव थ्री सेवन और सिक्स फाइव और फाइव वन, इस नंबर पे आप कांटेक्ट करके, ठीक है, आप निन्यानवे रुपया में एक सब्जेक्ट लेके अच्छे से तैयारी आप कर सकते हैं कम समय में। बाकी प्रश्न है एड्स फैलता है, बताएंगे फटाफट से, हाथ मिलाने से, साथ साथ खेलने से, संक्रमित सुइयों से, या फिर जल तथा भोजन से। तो आप सब जानते हो कि साथ साथ खेलने से या हाथ मिलाने से, जल भोजन से, इन सब से जो है वो एड्स नहीं फैलता है, फैलता है भाई संक्रमित सुइयों से। जैसे कोई आपको इंजेक्शन दे दिया तो इंजेक्शन जैसे ही बॉडी में देता है तो देखिए इंजेक्शन में ब्लड की मात्रा आ जाती है, ठीक है, अब ब्लड में ही जो है वो वायरस रहता है, और फिर वही अगर इंजेक्शन से दूसरे को दे दिया जाएगा तो उसमें भी भूख आएगा, तो उसमें भी ब्लड से संपर्क साझा करेगा, तो वो वायरस उसके ब्लड में टच होकर के और पूरे बॉडी में संचरित करते हैं, इस तरह से फैलते हैं, यानी सी उत्तर सही होगा, ठीक है। चलिए दो ही प्रश्न है, फटाफट से देख लेंगे। दालों में सर्वाधिक मिलता है, क्या मिलता है दाल में? विटामिन, वसा, प्रोटीन या फिर आयरन। तो सब जानते हो दाल में सबसे ज्यादा प्रोटीन होता है, ठीक है, तो इसीलिए दाल पिया कीजिए, नहीं भी पीते हैं तो एकदम चाप के मारिए। लास्ट प्रश्न है आपका कि खेसारी दाल खाने से होता है रतौंधी होगा या फिर आपका पैरों में लकवा, अल्सर होगा या तेज बुखार। तो आप ध्यान रखिएगा कि पैरों में लकवा जो है खेसारी दाल खाने से ही होता है। खेसारी दाल जो है वो बैन है, बहुत सारे लोग अब खाते भी नहीं है और खाना भी नहीं चाहिए, ठीक है। चलिए ये दस क्वेश्चन करा दिए, बताएंगे कमेंट करके कि दस में कितने प्रश्न आपके सही है। बाकी सीरीज को लाइक कर दिया करिए, अपने मित्रों के पास शेयर करिए, ठीक है। हम मिलते हैं आपसे अगले दिन अगले वीडियो सीरीज में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, अल्लाह हाफिज। आपका दिन शुभ हो, राधे राधे।